हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to my YouTube channel. आज की साड़ी जो है वो येलो कलर की जॉर्जेट साड़ी है। ये साड़ी कुछ इस तरह है। यहाँ पे पूरा एम्ब्रॉयडर साड़ी है। ये लीफ की डिज़ाइन में एम्ब्रॉयडर बनी हुई है। ये पल्लू एरिया है फ्रेंड्स, और जो बॉर्डर है उसमें छोटे छोटे स्क्वायर्स बने हुए हैं और बीच बीच में सितारे लगी हुई हैं। ये पूरी साड़ी ऐसे ही सितारों से भरी पड़ी है फ्रेंड्स। ये देखिए लीफ का डिज़ाइन पूरी साड़ी में नीचे की ओर है और ऊपर भी ऐसे ही डिज़ाइन आई हुई है। यहाँ तक कुछ है, ये वाला ऊपर का हिस्सा जो पोर्शन है वहाँ तक ही एम्ब्रॉयडर बनी हुई है और पूरे प्लीट्स एरिया में साड़ी में ऐसे ही लीफ बने हुए हैं। फ्रेंड्स, ये जो प्लेट एरिया का जो एम्ब्रॉयडर्ड हिस्सा है उसको मैंने शरारा क्रिएट किया है। अगर आपको वो वाली वीडियो देखनी है, उसको मैंने बहुत ही इजी वे में समझाया है। अगर वो वीडियो देखनी है तो मैंने उसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और मैं यहाँ पे जो पल्लू एरिया है उसका कुर्ती का फ्रंट एरिया बनाऊंगी और ये जो शुरुआती हिस्सा है साड़ी का उसका मैं ये देखिए ये वाला पूरा प्लेन हिस्सा जो है कुर्ती का पीछे वाला हिस्सा बनाऊंगी। जो एम्ब्रॉयडर्ड यहाँ पे जो मैं अभी दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, इसका नीचे वाला मैंने शरारा तो बना लिया और ऊपर वाला जो हिस्सा है उसका मैं दुपट्टा क्रिएट करूँगी। वो कैसे बनाया है उसको आगे देखने के लिए वीडियो में बने रहें। इस वाले रीयूज़ आइडिया में मैंने पूरी साड़ी को यूज़ किया है। अब हम लाइनिंग को फोर फोल्ड करते हुए बिछाया है। ओपन साइड मेरी तरफ है और उसके ऊपर एक कुर्ती है जिससे जिसका साइज़ मुझे बनाना है। तो यहाँ पे मैंने शोल्डर की मार्किंग की है ऊपर और यहाँ से गला हम बाद में बनाएंगे फ्रेंड्स। और और पूरा जैसे कुर्ती की डिज़ाइन साइज़ है उसी साइज़ पे हम मार्क करेंगे। पूरी लेंथ मुझे चाहिए तो पूरा लेंथ मैं यहाँ पे मार्क करूँगी। और यहाँ पे हिप की जो मार्किंग है जहाँ से स्लिट स्टार्ट होती है वहाँ पे एक मार्क करेंगे। अब मैं यहाँ पे कुर्ती को हटाऊंगी। ये देखिए, अब यहाँ पे जो आर्म होल की हमने मार्किंग की है उस लाइन को हम सीधा करेंगे। ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह हम सीधा करेंगे और शोल्डर के लाइन को भी हम सीधा करेंगे। यहाँ पे डेढ़ इंच की गहराई लेते हुए पीछे का आर्म होल की मार्किंग करेंगे।
कुर्ती का पीछे जो हिस्सा है उसकी हम मार्किंग करेंगे। ये देखिए डेढ़ इंच की मार्किंग है, ये किया है और एक इंच अंदर की ओर मार्क करेंगे और आधा इंच हम शोल्डर से यहाँ पे अंदर की ओर मार्क करते हुए फ्रंट आर्म होल निकालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, और अब हम शोल्डर को आधा इंच डाउन करेंगे फ्रेंड्स। इससे क्या होता है कि शोल्डर्स लटकेंगे नहीं फ्रेंड्स यहाँ पे और लूज़ नहीं होंगे। और डेढ़ इंच की मार्किंग लेते हुए यहाँ पे हम कुर्ती को कट करेंगे। अब हम साड़ी को, ये जो बॉर्डर है उसको आधा इंच मार्जिन छोड़ते हुए कट करके अलग करेंगे, ताकि जब भी इसको यूज़ करना हो तो इसको सिलाई डालने में इजी हो। अब हम इस वाला पोर्शन जो है इसको हम टू फोल्ड में बिछाएंगे। ये फ्रंट कुर्ती का हिस्सा मैं बनाऊंगी इससे। ये वाली लीफ का जो डिज़ाइन है मुझे दामन में चाहिए और ऊपर भी लीफ की डिज़ाइनिंग है तो वो तो वहाँ पे शोल्डर में आ, नहीं चाहिए था मुझे, इसीलिए मैंने थोड़ा नीचे से इसको मार्क किया है। और कुर्ती की लेंथ कम पड़ रही थी तो मैंने यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बॉर्डर लगाते हुए इसको फिनिश करूँगी और इसी मार्क करते इसी पे मार्क करते हुए इसको हम कट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे उसको हटा के मार्क किया है, ऊपर वाला जो लीफ हिस्सा है। अब हम यहाँ पे कट करेंगे। कुर्ती की जो लेंथ है उसको बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ इस तरह बॉर्डर लगानी है। ये देखिए कुछ इस तरह मैं बॉर्डर लगाते हुए इसको फिनिश करूँगी। अब हम कुर्ती की जो पीछे वाली हिस्सा है उसको हम कट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लाइनिंग की जो कपड़ा है उसको टू फोल्ड करते हुए बिछाया है और पूरा यहाँ पे मार्क करेंगे हम इसको और कट करके अलग करेंगे। स्टिचिंग करने से पहले फ्रेंड्स मैं यहाँ पे स्लीव्स रेडी करूँगी। स्लीव को मैंने लाइनिंग को साड़ी के जो कब सीधा हिस्सा है उसके ऊपर बिछाया है और उसके ऊपर मैंने एक सिलाई डाल दी है नीचे की ओर और, उसको घुमाते हुए अंदर की ओर मैं यहाँ पे एक सिलाई डालूंगी। अंदर जो भी कपड़ा मोड़ना है तो वो एक ही तरफ मोड़ना पड़ेगा फ्रेंड्स, इससे क्या है फिनिशिंग अच्छी आती है। और हम इसको अंदर की ओर मोड़ते हुए लाइनिंग को कपड़े पे सीधी सीधे कपड़े पे एक सिलाई डालेंगे। फ्रेंड्स, अब तक आपको वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर एक लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए। ये देखिए कुछ इस तरह मैं यहाँ पे सिलाई डालूंगी। इसके ऊपर फ्रेंड्स मैं एक बॉर्डर लगाऊंगी कुछ इस तरह। सीधा यहाँ पे बॉर्डर स्टार्ट करेंगे हम लगाना।
एक्स्ट्रा बॉर्डर को हम कट करके अलग करेंगे। ऊपर की ओर हम कुछ इस तरह आधा इंच अंदर की ओर मोड़ते हुए बॉर्डर को अटैच करेंगे। फ्रेंड्स, और भी Saree reuse ideas देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर विजिट करें और अगर आपको और भी देखनी है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन देखने के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं लाइनिंग को और मेन कपड़े में साड़ी के कपड़े को यहाँ पे डायरेक्ट आप पूरा सिलाई डालेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट करके अलग करेंगे। इसी तरह मैंने दोनों स्लीव्स को रेडी करके रख लिया है। अब हम कुर्ती की जो पीछे हिस्सा है उसके बनाएंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे स्टिचिंग करने से पहले ही कुर्ती की जो दोनों हिस्से है उसको मैंने लाइनिंग पे रखते हुए फैब्रिक ग्लू से चिपका लिया था ताकि स्टिचिंग करने में आसानी हो। यहाँ पे गला बनाने के लिए मैंने विड्थ थ्री इंचेस लिया है और लंबाई में सिक्स इंचेस लिया है। यहाँ पे लाइन को सीधा करेंगे और गोलाई की शेप देते हुए इसको गोल गला बनाएंगे। इस कपड़े को कट करके अलग करेंगे। यहाँ पे मैंने लाइनिंग को अंदर नहीं घुमाया है क्योंकि मैं यहाँ पे पाइपिंग लगाऊंगी, तो मैंने इसीलिए डायरेक्ट लाइनिंग को अंदर की ओर चिपकाते हुए ही इसको रेडी किया है। ये देखिए, अब मैं यहाँ पे कुछ कट्स लगाऊंगी, पाइपिंग को घुमाने में आसानी हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये गोल्डन कलर की पाइपिंग है। इसको जो है मैंने साड़ी से ही लिया है। साड़ी में ये बॉर्डर के नीचे आया हुआ था तो मैंने उसको हटाते हुए यहाँ पे यूज़ किया है। एक्स्ट्रा पाइपिंग को कट करेंगे और कुछ इस तरह हम फोल्ड करेंगे और अंदर की ओर फोल्ड करते हुए एक सिलाई डालेंगे। और दामन में भी ऐसा ही लेस हम ये वाला जो पाइपिंग है अटैच करेंगे। अब मैंने फ्रंट कुर्ती के लिए गला बनाएंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे ये देखिए, बुकरम पे मैंने थ्री इंचेस विड्थ और लेंथ में थ्री सिक्स इंचेस लिया है और स्वीट हार्ट शेप देते हुए इसको कट करके लाइनिंग के कपड़े पे इसको चिपका लिया है फ्रेंड्स, प्रेस करते हुए। और यहाँ पे बाहर की ओर मैं एक सिलाई डालूंगी लाइनिंग पे। इसकी सिलाई जो है ये बुकरम पे ही आनी चाहिए। पूरा गला जो है सिलाई करके मैं फिनिश करूँगी। अब मैं कुर्ती के जो फ्रंट पोर्शन है उसको लेते हुए इसका जो सेंटर है उसका मार्क करेंगे हम।
और गले का जो पोर्शन है जो मैंने बनाया है उसका भी हम सेंटर निकालेंगे। कुर्ती की जो है सीधा हिस्सा है उसके ऊपर हम गले को उल्टा रखेंगे और पिनअप करेंगे। पिनअप करने से स्टिचिंग करने में आसानी होती है। जॉर्जेट के कपड़ा है तो फिर ये फ्रेंड्स फिसलने के चांसेस होते हैं, तो इसीलिए पिनअप करके आप स्टिच कर लीजिए तो इसको इजी हो जाएगा। हम सेंटर की ओर एक सिलाई डालेंगे और यहाँ पे जो बुकरम के अंदर की ओर एक सिलाई डालेंगे फ्रेंड्स। बुकरम पे बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। ये बुकरम का जो गला बनाया है उसके ऊपर बिल्कुल भी सिलाई नहीं आनी चाहिए। इसको हम अंदर की ओर एग्जैक्ट उसके बाजू में ही सिलाई डाल के रेडी करेंगे दोनों तरफ। अब हम दूसरी तरफ भी यहाँ पे सिलाई डाल के रेडी करेंगे। ये देखिए आधा इंच मार्जिन छोड़ते हुए हम यहाँ पे कट करेंगे। अब हम यहाँ पे कट्स लगाएंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे कट लगाते समय फ्रेंड्स कोई भी कट सिलाई पे नहीं आनी चाहिए, ये ज़रूर ध्यान रखना, नहीं तो फिर यहाँ पे गला जो है निकलने के चांसेस होते हैं। यहाँ पे कुछ इस तरह हम बुकरम को अंदर की ओर मोड़ते हुए इसको सिलाई डालेंगे। इसको भी हम गोल्डन कलर की पाइपिंग जो है जो पीछे लगाया था हमने उसी से इसको भी हम फिनिशिंग करेंगे। यहाँ पे कुछ कट्स लगाते हुए हम मोड़ते जाएंगे फ्रेंड्स। इससे क्या है कि गले का जो पाइपिंग है वो फिनिशिंग के साथ निकल के आएगा। ये देखिए यहाँ बिल्कुल भी पाइपिंग जो है मोड़ेंगी नहीं। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे फिनिश हो गया। अब हम दामन को यहाँ पे गला बन के रेडी हो गया फ्रेंड्स, और अंदर की ओर हम हाथ की सिलाई डाल के फिनिश करेंगे। अब हम जो कुर्ती का दामन का हिस्सा है उसको लेंथ बढ़ाने के लिए कुछ इस तरह मैंने अभी बताया था वैसे ही बॉर्डर को अटैच करेंगे। ये देखिए फिनिशिंग कितने अच्छे से आई है और लुक भी बहुत अच्छे से दिख रहा है फ्रेंड्स इसका।
अब हम नीचे की ओर भी आधा इंच अंदर की ओर मोड़ते हुए इसकी भी सिलाई करेंगे। इस सिलाई के साथ मैंने दोनों कुर्ती को बना लिया है। अब हम इसके शोल्डर्स अटैच करेंगे फ्रेंड्स। इसके बाद लाइनिंग को भी हमने एक इंच मोड़ना है तो इसको भी हम सिलाई करके रेडी करेंगे। ये देखिए, एक इंच हम अंदर की ओर मोड़ते हुए इसको भी फिनिश करेंगे। अब हम शोल्डर्स को अटैच करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने बुकरम का जो हिस्सा है, फ्रंट वाला गला, उसको हम पीछे की ओर घुमाते हुए इसको शोल्डर्स को अटैच करेंगे तो इस तरह फिनिशिंग आएगी। ये देखिए, गला बन के रेडी हो गया, शोल्डर्स भी बन के रेडी हो गए। अब हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। मैंने स्लीव्स को कुर्ती की जो आर्म होल की जो जहाँ पे अटैच करनी है वहाँ पे स्लीव्स को पिनअप कर लिया था, तो डायरेक्ट मैं यहाँ पे स्लीव्स अटैच करूँगी। फ्रेंड्स, अभी तक आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर एक लाइक करना और आगे और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। इसी तरह मैंने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है और एक पक्की सिलाई डालते हुए मैंने इसको फिनिश कर लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह फिनिशिंग आई है। अब हम फिटिंग की मार्किंग करेंगे। स्लीव्स की जो है 6.5 है, तो यहाँ पे 6.5 पे मैं मार्क करूँगी और यहाँ से फिटिंग की सिलाई स्टार्ट करूँगी। यहाँ पे पक्का करते हुए हम फिनिशिंग जो हिप मार्किंग है वहाँ तक सिलाई डालेंगे। ये देखिए, ये जो हिप की मार्किंग मैंने लिया है यहाँ तक हम पक्का करके सिलाई फिनिश करेंगे। दोनों तरफ हम इसी तरह फिनिशिंग लेंगे। अब हम मैं यहाँ पे स्लिट्स बना रही हूँ। ये वाला जो फ्रंट का पोर्शन है वहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। अंदर की ओर मोड़ते हुए आधा इंच हम दो बार मोड़ते हुए इसको फिनिशिंग के साथ अटैच करेंगे कुछ इस तरह। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए, अब पीछे वाला जो कुर्ती का हिस्सा है वहाँ पे हम पक्का करते हुए फिनिश करेंगे। कुर्ती बन के रेडी हो गई फ्रेंड्स। अब हम यहाँ पे दुपट्टा बना के रेडी करेंगे। साड़ी का जो ऊपरी हिस्सा है जहाँ पे एम्ब्रॉयडर बिल्कुल भी नहीं है, उस वाले हिस्से को मैं यहाँ पे दुपट्टा बनाने में यूज़ करूँगी। ये बिल्कुल भी छोटा नहीं है फ्रेंड्स, बहुत ही चौड़ा बन के रेडी हो जाएगा। अगर आपको देखनी है तो पूरे वीडियो में देखिए कैसे मैंने इसको बनाया है। ये देखिए, मैंने अपनी एक पुरानी कुर् पुरानी जो दुपट्टा है उसका लेंथ लेते हुए इसको कट कर लिया है और ये लेस लगा के मैं इसको फिनिश करूँगी। ये टेन रुपीज़ मीटर लेस है फ्रेंड्स, बहुत ही सस्ता है तो मैंने इसको यहाँ पे यूज़ किया है। लेस लगाने के लिए मैंने यहाँ पे सिंगल फुट का यूज़ किया है फ्रेंड्स, क्योंकि इस लेस को जो है वो दब दब रहा था तो इसीलिए मैंने यहाँ पे फोल्ड हो रहा था लेस, इसीलिए उसकी फिनिशिंग अच्छे आने के लिए मैंने यहाँ पे फुट चेंज करके सिंगल फुट लगाते हुए लेस को फिनिश किया है। यहाँ पे कॉर्नर में हम लेस को जो है कुछ इस तरह फोल्ड करते हुए थोड़ा सा हम यहाँ पे घुमाएंगे और कपड़े को भी हम फोल्ड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे साड़ी से कट किया था मैंने। इसको भी आधा इंच मोड़ते हुए उसके ऊपर हम लेस को रखते हुए सिलाई डालेंगे। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, फिनिशिंग कितने अच्छे से आई है कॉर्नर में। इसी तरह पूरे चारों तरफ मैं इस लेस को लगा के दुपट्टा रेडी करूँगी। यहाँ पे मैं, मैं कॉर्नर में लेस को और कपड़े को मोड़ते हुए फिनिशिंग के साथ सिलाई डालूंगी। ये देखिए मेरा दुपट्टा बन के रेडी हो गया फ्रेंड्स। ये दुपट्टा आपको आइडिया कैसा लगा ज़रूर बताना, और आगे और भी देखने के लिए वीडियोज़ ऐसे मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दुपट्टा जो है बन के रेडी हो गया और ये बिल्कुल भी छोटा नहीं है फ्रेंड्स, पूरा लंबाई में भी बहुत ही अच्छे से लंबाई में आया है और चौड़ाई में भी बहुत ही प्यारा बन के रेडी होगा। ये मेरी पूरी ड्रेस है, ये पूरी ड्रेस जो है पूरी एक साड़ी से मैंने बनाया है। ये आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना और एक लाइक ज़रूर करना, और आगे और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you.